हाय एवरीवन, मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं चैनल Technical Panda और स्वागत करते हैं आप सभी का आज के हमारे इस नए वीडियो में, जहां पे हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास भी कम स्पेस वाला फ़ोन है, चाहे वो रैम के मामले में हो चाहे फिर स्टोरेज के मामले में हो, और वो बहुत ज़्यादा HANG हो रहा है, तो कैसे आप अपने फ़ोन की इस प्रॉब्लम को ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व कर सकते हो। जी हाँ, अगर आप भी इस लॉकडाउन में घर में रह के फ़ोन चला चला के और अब लग रहा है आपको कि आपका फ़ोन स्लो और HANG हो रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो, कुछ टिप्स मैं आपसे शेयर करने वाला हूं। तो उम्मीद करते हैं कि हमारी आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगे। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और पहली दफ़ा यानी कि फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आ रहे हो तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन जरूर दबाना, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ताकि जब भी कोई हम वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आओ अब बात कर लेते हैं काम की। तो यार सबसे पहला टिप्स हमारा ये है कि आप अपने फ़ोन को रोज़ स्विच ऑफ करें, पाँच मिनट के लिए स्विच ऑफ करें, फिर ऑन करें। दोस्तों अगर आप कंप्यूटर का यूज़ करते होंगे तो आपने देखा होगा कि अक्सर टेम्प्रेरी फाइल्स बनती है जिनको आप परसेंटेज टेम्प परसेंटेज लगा के डिलीट करते हो। जी हाँ, जब भी आप अपने फ़ोन को ढेर सारा यूज़ करते हो तो आपके फ़ोन में भी टेम्प्रेरी फाइल्स बनती रहती है, इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि आप अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके कुछ देर के बाद स्विच ऑन करो अगर आपका फ़ोन भी HANG हो रहा है तो। ये तो रहा हमारा पहला टिप्स। दोस्तों अब बात कर लेते हैं अपने दूसरे टिप्स के बारे में, जहां पे मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको अपने फ़ोन में कैश डेटा जो होता है उसको क्लियर करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं होगा कि कैश डेटा क्या होता है, लेकिन कैश डेटा जो होता है आपके फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन वगैरह या जो भी आप फोटोज़ वगैरह देखते हो उसकी मेमोरी को सेव रखता है, यानी कि जब भी आप वहाँ से ओपन करोगे तो वो चीज़ वहीं से ओपन होती है। तो इस डेटा को आपको डिलीट करना ज़रूरी होता है क्योंकि आपके फ़ोन के स्पेस में ही ये डेटा सेव होता है। जब आप इसे क्लियर करते हो तो आपके फ़ोन को ज़्यादा स्पेस मिलता है और आपका फ़ोन फास्ट चलने लगता है। अगर आप जानना चाहते हो कि कैश डाटा कैसे डिलीट करें, कैसे क्लियर करें, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी वीडियो की, जहां पे आपको बताया जाएगा कि कैसे आप अपने फ़ोन में कैश मेमोरी को क्लियर कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम बात करने वाले हैं अपने तीसरे टिप्स के बारे में, जहाँ पे मैं आपको बोलने वाला हूँ कि आप अपने फ़ोन में कोई एप्लीकेशन अपडेट ना करें। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग आपको बताएंगे कि अपना फ़ोन अपडेट करो, एप्लीकेशन अपडेट करो, लेकिन मैं यहाँ पे आपसे कहने वाला हूँ कि अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को ज़रूरत ना हो तो अपडेट ना करें। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे ऐप ऐसे होते हैं जिनका आप कभी कभार यूज करते हो, उनको आप अपडेट ना करो, बाकी जो आप रेगुलर यूज करते हो उनको अपडेट कर सकते हो। जब अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को आप अपडेट करते हैं तो वो अपने साथ ढेर सारा डेटा लाता है, यानी कि ढेर सारा स्पेस आपके फ़ोन में कवर करता है, जिससे आपके फ़ोन में स्पेस कम हो जाती है और आपका फ़ोन जो है वो स्लो होने लगता है। दोस्तों अब बात करते हैं अपने चौथे टिप्स के बारे में, जहां पे मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को क्लोज करिए, यानी कि बंद करिए। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग ढेर सारा एप्लीकेशन ओपन करते हैं, कोई भी प्रोग्राम प्ले करते हैं और होम बटन प्रेस करके सीधे बाहर आते हैं। उनको ऐसा लगता है कि वो जो प्रोग्राम या जो एप्लीकेशन था वो क्लोज हो चुका है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। वो बैकग्राउंड में कंटिन्यूअस चलता रहता है और आपके फ़ोन के रैम को यूज करता है। और जब भी आप दूसरा कोई ऐप ओपन करते हैं तो आपको लगता है कि अरे यार मेरा तो फ़ोन स्लो हो गया, तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो ऐप आपने पहले ओपन कर रखे थे वो कॉन्टिन्यूअस बैकग्राउंड में चल रहे हैं, जो आपके फ़ोन के स्पेस और बैटरी दोनों को किल करते हैं। तो दोस्तों, आप जो भी एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो अगर उसको आप सही तरीके से बंद करते हैं तो आपके फ़ोन के रैम की मेमोरी का यूज़ नहीं करेगा और आपका फ़ोन जो है वो फास्ट चलेगा। दोस्तों, यहाँ पे आखिरी टिप्स मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ कि आप कोई भी एंटीवायरस और क्लीनर वगैरह डाउनलोड ना करें, ये आपके फ़ोन को ज़्यादा फ़ायदा नहीं पहुँचाते हैं, बल्कि चौबीसों घंटा बैकग्राउंड में चलते रहते हैं और आपके फ़ोन में मेमोरी और फ़ोन के रैम मेमोरी का ढेर सारा स्पेस जो है वो खाते हैं, जिससे आपका फ़ोन स्लो चलता है, साथ ही साथ ही आपकी बैटरी पावर को भी किल करते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगे। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, साथ ही साथ इन टिप्स का यूज करिएगा। मुझे उम्मीद है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो thanks for watching, thank you.